Hello everyone, welcome to R D classes. मैं आपका दोस्त एंड एजुकेटर लक्ष्मी नारायण यादव। आशा करता हूं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। आज मैं NCERT class 10th science की पहली वीडियो लेकर आ रहा हूं, जो हमारे पहले अध्याय रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण से है। इस वीडियो के माध्यम से आप नोट्स भी बना सकते हैं। यानी मैं इस वीडियो में आपको इस तरह से बताऊंगा कि आप इसकी सहायता से अपने नोट्स भी तैयार कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण। तो सबसे पहले हम रासायनिक अभिक्रिया पे आते हैं। लेकिन रासायनिक अभिक्रिया को जानने से पहले थोड़ी हमको पिछली कक्षा कक्षाओं में आप लोगों ने परिवर्तन के बारे, बारे में पढ़ा होगा। परिवर्तन पिछली कक्षाओं में भी आप लोगों ने जो है परिवर्तन के बारे में पढ़ा होगा। तो और आप अपने वायुमंडल में चारों तरफ जितनी भी घटनाएं होती हैं उसको देखेंगे तो वहाँ भी आपको बहुत सारे परिवर्तन नज़र आएंगे। जैसे आप अपने घर पे ही ले लीजिए, जैसे दूध का फटना हो गया, दूध का फटना हो गया, या दूध से दही का जमना हो गया, या किसी लोहे को अगर नमी युक्त स्थान पे रख देते हैं तो उस पर जंग लग जाती है, अंगूर का किवन हो गया। तो इस तरह से बहुत सारी घटनाएं हैं जिनमें आप देख परिवर्तन का अनुभव करेंगे। यानी कि दूध से जब दही बनती है तो वहाँ भी एक परिवर्तन हो जाता है, दूध जब फट जाता है तो वहाँ भी परिवर्तन हो जाता है, लोहे पे जब जंग लग जाता है तो देखेंगे कि लोहे का जो रंग है कुछ अलग हो जाता है, यानी कि लोहा जो है दूसरे तरह से हो जाता है। फिर इसी तरह से अंगूर का जब कीवन होता है तो वहाँ कुछ बदलाव हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो परिवर्तन होते हैं दो तरह से होते हैं। जो परिवर्तन होता है वो दो तरह से होता है। सबसे एक परिवर्तन होता है आपका भौतिक परिवर्तन, भौतिक परिवर्तन, और दूसरा परिवर्तन होता है रासायनिक। ठीक है, यानी कि दो तरह के परिवर्तन होते हैं, भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन। भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन, दो तरह के परिवर्तन का आप अनुभव भी करेंगे कि एक भौतिक परिवर्तन होता है और एक रासायनिक परिवर्तन होता है। जैसे देखिए पहला, जैसे मान लीजिए कि हम एक कागज़ ले ले रहे हैं, ठीक है, इस कागज़ को दो भाग में ऐसे फाड़ दीजिए। देखिए ये अगर कागज़ देखिए फट गया, तो क्या इसमें कोई परिवर्तन हुआ? कागज़ को फाड़ने पे क्या आपने कुछ परिवर्तन देखा?
सिर्फ एक परिवर्तन हुआ क्या कि कागज की जो आकृति है छोटी हो गई और वो दो भाग में बट गया, लेकिन अभी भी ये कागज ही है, अभी भी यह कागज ही है। ये नहीं है कि कागज के सिवा कुछ दूसरा पदार्थ बन गया, अभी भी कागज है। इसी तरह से अगर आप कागज को ऐसे फोल्ड कर देते हैं तो देखिए कागज जो है यहाँ पे भी छोटा हो जा रहा है, लेकिन क्या इसमें कुछ बदलाव आ रहा है? नहीं, अभी भी ये कागज है। ठीक है, तो इसको बोलेंगे भौतिक परिवर्तन। भौतिक परिवर्तन का मतलब क्या होता है कि जिसमें कोई नई वस्तु न बने, यानी कि जो आपका पदार्थ है, यानी कि जो भी पदार्थ है उससे कोई नई वस्तु का निर्माण न हो, बल्कि उसकी आकृति में या उसकी संरचना में कोई बदलाव हो जाता है तो उसको बोलते हैं आपको भौतिक परिवर्तन। लेकिन अब इसी कागज को यदि हम जला देते हैं, अगर इस कागज को हम यहाँ पे देखिए जला दे रहे हैं, अगर देखिए इस कागज को जलाने पे आपको क्या-क्या मिला? अगर इस कागज को जला दिया गया तो यहाँ से क्या हुआ, इस कागज को जलाने पे आप देखेंगे कि सबसे पहले इसमें से धुआं निकलेगा। धुआं का मतलब हो गया कि CO2, यानी कि धुआं का मतलब हो गया एक CO2 बनेगी। उसके बाद राख बनेगा और उसमें ऊष्मा निकलेगी, यानी इसको जलाने पे क्या होता है, जलता है ना, तो जल, जलने के बाद क्या होगी, ऊष्मा निकलेगी ना, ऊष्मा। तो यहाँ पे क्या देखेंगे कि आप एक नई चीज बन गई CO2, यानी वो तो था कागज, लेकिन कागज को जब हमने जलाया तो क्या बन गया, CO2। तो यहाँ कुछ नई नई चीज बन जा रही है, तो इसको बोला जाता है रासायनिक परिवर्तन। यानी कि भौतिक परिवर्तन का मतलब क्या हो गया, ऐसा परिवर्तन जिसमें नया निर्माण न हो, यानी ऐसा परिवर्तन जिसमें किसी नई वस्तु का निर्माण न होता हो, उसको बोलेंगे भौतिक परिवर्तन। और रासायनिक परिवर्तन का मतलब होता है कि ऐसा परिवर्तन जिसमें किसी नई वस्तु का निर्माण हो जाए, किसी नई वस्तु का निर्माण हो, किसी नए वस्तु मतलब लिखिए नए पदार्थ, ठीक है, यानी भौतिक परिवर्तन का मतलब क्या हो गया कि जिसमें किसी नए पदार्थ का निर्माण नहीं होगा उसको बोलेंगे भौतिक परिवर्तन। और रासायनिक परिवर्तन का मतलब हो गया कि ऐसा परिवर्तन जिसमें कोई नया पदार्थ बन जाएगा उसको बोलेंगे रासायनिक परिवर्तन। ठीक है, अब देखिए भौतिक परिवर्तन के पहले देख लेते हैं। भौतिक परिवर्तन में क्या क्या होता है कि जो आपका भौतिक परिवर्तन होता है, तो जो भौतिक परिवर्तन होता है आपका, उसमें जो अगर कुछ बदलाव आता है, अगर कुछ बदलाव आता है तो उसको साधारण विधि से आप प्राप्त कर सकते हैं। जैसे एक उदाहरण लीजिए, जैसे आप ले लेते हैं यहाँ पे बर्फ, बर्फ से आपका बन, बर्फ को बना सकते हैं जल, जल को बना सकते हैं वाष्प, बनता है ना बर्फ से जल, जल से वाष्प। तो यहाँ पे, यहाँ पे कोई नई चीज बन रही है, कोई नया पदार्थ बन रहा है? नहीं, नया पदार्थ नहीं बन रहा है, बल्कि एक ही पदार्थ है, उसकी अवस्थाओं में जो है परिवर्तन आ रहा है। बर्फ, बर्फ को भी आप एच टू ओ ही लिखेंगे, यानी कि एच टू ओ ही बर्फ होगा, जल का भी एच टू ओ होगा और यहाँ पे वाष्प का भी एच टू ओ होगा। तो देखिए यहाँ पे कोई नई वस्तु बनी, नई वस्तु नहीं बनी, बल्कि जो आपकी पुरानी वस्तु थी उसी की, उसी का जो अवस्था परिवर्तन हो गया, यानी कि बर्फ को गर्म करेंगे जल, जल को और गर्म करेंगे वाष्प। अब यहाँ पे एक चीज और आपको देखने के लिए मिलेगी कि अगर आप इसमें परिवर्तन का कारण हटा देते हैं, अगर भौतिक परिवर्तन में आप परिवर्तन का कारण हटा, हटा देते हैं तो आपको वो वस, वह वस्तु जो है आसानी से प्राप्त हो सकती है। जो वस्तु है वो आसानी से प्राप्त हो सकती है। जैसे, जैसे आपने बर्फ को गर्म करके जल बनाया, बर्फ को गर्म किया तो क्या बना, जल बना। अब यहां से अगर हमने ये टेम्परेचर हटा दिया, यानी कि जितना टेम्परेचर हमने बर्फ को दिया था वो टेम्परेचर हटा दिया, तो फिर क्या हो जाएगा, ये जो जल बना था वो फिर आपका बर्फ बन जाएगा। और इसी तरह से जैसे हमने जल को ब-, वाष्प में बनाया था, तो अगर यहाँ से टेम्परेचर हटा देंगे तो फिर वाष्प जो है आपका क्या हो जाएगा, जल बन जाएगा। ठीक है, यानी कि जो भौतिक परिवर्तन होता है उसको हम आसानी से प्राप्त कर सकते हैं, यानी कि परिवर्तन के कारण को यदि हटा दें तो हमारा जो पहला पदार्थ है वो आसानी से प्राप्त हो सकता है। लेकिन आप आ जाइए रासायनिक परिवर्तन में, रासायनिक परिवर्तन में ऐसा नहीं है। तो रासायनिक परिवर्तन के कुछ उदाहरण जैसे दूध का फटना, दूध का फटना ये जो होगा आपका रासायनिक परिवर्तन होता है। दही का जमना ये भी आपका रासायनिक परिवर्तन है। अंगूर का किण्वन और भोजन का पचना, ठीक है, तो ये सब जो है आपके रासायनिक पर देखिए, दूध का फटना, दही का जमना, अंगूर का कीवन या भोजन का पचना, ये आपके रासायनिक। जैसे दूध अगर फट गया तो क्या फिर आप उससे दूध प्राप्त कर सकते हैं? तो उसको नॉर्मल तरीके से आप दूध नहीं प्राप्त कर सकते हैं। दही जम गई तो फिर आप दूध प्राप्त कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। फिर अंगूर का इसी तरह से अंगूर का कीवन होने के बाद फिर अंगूर को नहीं बनाया जा सकता है। फिर आपके जो हमारे अंदर जो भोजन पचता है वो भी आपका रासायनिक परिवर्तन में आता है। यानी कि ये सब जो है, दूध का फटना हो गया, दही का जमना हो गया, अंगूर का कीवन हो गया, भोजन का पचना हो गया, इनको बोला जाता है, इनको आप कहते हैं रासायनिक परिवर्तन। इसमें क्या होता है, देखिए दूध जो है, यानी इसमें आपका नई पदार्थ बनना है, कोई नया पदार्थ बनना है। यहाँ पे देखिए नया पदार्थ, भौतिक परिवर्तन में नया पदार्थ नहीं बनना था, लेकिन रासायनिक परिवर्तन में क्या होगा, नया पदार्थ बनेगा। जैसे दूध था, दूध फट कर जब फट जाएगा तो वो अलग हो जाएगा, यानी वो अलग चीज हो जाएगा और दूध अलग हो जाएगा। इसी तरह से दूध से जब दही बना देंगे तो दूध अलग चीज है और दही जो है आपकी अलग चीज है। अंगूर का कीवन, अंगूर को अलग हो जाता है, अंगूर से मतलब कीवन करके उसको शराब बनाया जाता है, तो अंगूर का कीवन करेंगे तो अंगूर से उसका शराब बन जाएगा, यानी कि दोनों अलग अलग हो जाएंगे। तो इस तरह से ये जो है आपके रासायनिक परिवर्तन में आते हैं। यानी कि रासायनिक परिवर्तन का मतलब हो गया कि ऐसा परिवर्तन जिसमें किसी नए पदार्थ का निर्माण होता है, वो आपका रासायनिक परिवर्तन कहलाता है। अब देखिए इसी, ये आपके एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन बता, जानकारी के लिए बता दे रहा हूँ, ये एग्जाम में नहीं आएगा क्योंकि ये आपके सिलेबस से बाहर है, पीछे पिछली कक्षाओं में ही आप लोगों ने इसको पढ़ा होगा। लेकिन देखिए अब इसी रासायनिक परिवर्तन से, इस रासायनिक परिवर्तन से ही रासायनिक अभिक्रिया का निर्माण होता है। रासायनिक परिवर्तन से ही रासायनिक अभिक्रिया का निर्माण होता है, इसलिए वहां पे बताया गया। अब देखिए रासायनिक, ठीक है दोस्तों, तो देखिए आपका रासायनिक परिवर्तन क्या होता है। रासायनिक परिवर्तन का मतलब होता है कि जो सॉरी रासायनिक समी अभिक्रिया, यहाँ पे देखिए रासायनिक अभिक्रिया, रासायनिक अभिक्रिया, तो जो रासायनिक परिवर्तन होता है लगभग उसी को आप रासायनिक अभिक्रिया भी कह सकते हैं। रासायनिक अभिक्रिया का मतलब होता है कि जब दो या दो से अधिक तत्व या यौगिक या एक ही यौगिक किसी दूसरे तत्व यानी आपस में मिलके चाहे किसी भी तरह से किसी नए तत्व या यौगिक का निर्माण करता है तो उसी को बोलते हैं रासायनिक अभिक्रिया। यानी कि जब परिवर्तन में, यानी ऐसा परिवर्तन, ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसा परिवर्तन जहां नए पदार्थ का निर्माण हो रहा हो रासायनिक अभिक्रिया कहलाता है। ठीक है, यानी कि जब आपका जो ऐसा यानी कि मतलब जो परिवर्तन होता है, परिवर्तन कब होगा कि जब वहाँ पे अभिक्रिया होगी, यानी ये परिवर्तन तभी संभव है जब अभिक्रिया होगी, यानी कि रासायनिक परिवर्तन तभी आपका संभव होगा जब कोई रिएक्शन होगा। ठीक है, तो ऐसा परिवर्तन जहाँ पे आपका नया पदार्थ बन रहा हो उसको बोलते हैं रासायनिक अभिक्रिया। अब ये जानेंगे कैसे कि आपकी रासायनिक अभिक्रिया हुई है, आ, ये कैसे जानेंगे कि रासायनिक अभिक्रिया हुई, तो आपके एनसीईआरटी में जो है आपके दो एग्जाम्पल दिए। जैसे पहला एग्जाम्पल है उसमें दो प्रयोग दिए गए हैं। पहला प्रयोग है कि अगर मैग्नीशियम रिबन को मैग्नीशियम रिबन को जलाया जाता है, ठीक है, मैग्नीशियम रिबन है और इसको अगर हम जलाते हैं, ठीक है, तो जब मैग्नीशियम रिबन को आप जलाएंगे तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, इसको इकट्ठा करेंगे तो इसकी जो राख होगी, ये यहाँ पे जो राख प्राप्त होगी मैग्नीशियम रिबन की, ये हो जाएगी आपकी MgO, यानी इसको बोलेंगे मैग्नीशियम ऑक्साइड, मैग्नीशियम ऑक्साइड। यानी कि मैग्नीशियम रिबन को वायु में दहन करने पे, ऐसे पूछ सकता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है अभिक्रिया जो है आपकी, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि क्या होता है जब मैग्नीशियम रिबन को वायु में दहन किया जाता है या वायु में जलाया जाता है, तो मैग्नीशियम रिबन को वायु में दहन करने पे क्या बनता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड। इसको आप लोग नोट कर सकते हैं कि मैग्नीशियम रिबन को वायु में दहन करने पे क्या बनता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड। यानी मैग्नीशियम रिबन को यदि हम वायु में जलाते हैं तो यहाँ पे मैग्नीशियम ऑक्साइड प्राप्त होता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे कुछ बदलाव आ गए, क्या देखिए यहाँ पे जो ठोस था अब ये दूसरे, इसकी जो इसकी जो अवस्था है वो बदल गई, मैग्नीशियम की जो अवस्था है वो बदल गई, अब क्या बन गया, मैग्नीशियम ऑक्साइड बदल बन गया। अब यहाँ पे देखिए एक चीज़ और ध्यान देंगे कि जो मैग्नीशियम रिबन होता है उसको जलाने से पहले रगड़ लिया जाता है, यानी रगड़ के साफ कर लिया जाता है, पेपर से रगड़ करके या रंगमाल से रगड़ करके, जो रंगमाल होता है रगड़ने वाला, लोहे को साफ करने वाला, उससे आप रगड़ के साफ कर लेते हैं। ऐसा क्यों है, यानी कि मैग्नीशियम रिबन को जलाने से पूर्व हम रंगमाल से क्यों साफ करते हैं, क्यों? क्योंकि जो मैग्नीशियम होता है वो अगर उसको हम रंगमाल से बिना रगड़े जलाएंगे तो वो सही तरीके से जलेगा नहीं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वो वायु से जो है ऑक्सीजन से क्रिया करके पहले ही आपका मैग्नीशियम ऑक्साइड बना लेगा, यानी वायु से अभिक्रिया करके वो पहले ही मैग्नीशियम ऑक्साइड बना चुका होगा, तो वो जो होगा सही तरीके से जलेगा नहीं। इसलिए आपको मैग्नीशियम रिबन को पहले रगड़ के साफ करने के बाद ही जलाया जाता है। फिर आप दूसरी अभिक्रिया देखिए, दूसरी अभिक्रिया में बोला है कि एक जार में जस्ता जस्ता यानी कि जेड बोलते हैं उसको, जिंक, ठीक है, जिंक या जस्ता भी बोल सकते हैं, ठीक है। उसमें बोला है कि उसमें अगर सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल, सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल, अम्ल, अम्ल के बारे में आप लोग इसके आगे वाली वीडियो सॉरी अगले लेसन में पढ़ेंगे। तो सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल यानी कि बोलते हैं उसको H two S O four, H two S O four को बोलते हैं सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल, ठीक है, H two S O four. अगर उसमें प्रवाहित किया जाता है यानी कि जिंक में यानी जेड में जब H two S O four प्रवाहित करेंगे तो यहाँ से देखेंगे कि यहाँ से एच टू गैस मुक्त होगी, यानी इसमें से एच टू यानी कि हाइड्रोजन, हाइड्रोजन जो है निकलती है। तो इस अभिक्रिया में देखिए क्या होता है, पहले यहाँ पे देख लीजिए क्या क्या होता है। सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल यानी कि क्या होता है, ऐसे पूछ सकता है क्या होता है जब सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल को जस्ते के साथ अभिक्रिया कराई जाती है। देखिए क्या बनता है यहाँ पे, देखिए H two S O four plus Z N, ठीक है, यहां से आपका बन जाएगा, देखिए एक साल्ट बनेगा, साल्ट का मतलब हो जाएगा Z N S O four, Z N S O four, इसको बोलेंगे जिंक सल्फाइड, जिंक सल्फाइड, ठीक है, प्लस एच टू यहां से मुक्त होगी, यानी कि हाइड्रोजन गैस जो है निकलेगी, और साथ ही में ये जो इसका ताप है, ताप में वृद्धि हो जाएगी, यानी ये जो जार है आपका, जब आप जेड मतलब जब आपको जिंक जब उसमें डालते हैं और उस जार को का टेम्परेचर चेक कर लेंगे कि कितना टेम्परेचर है, उसके बाद जब एस ओ फोर यानी कि H two S O four यानी कि सांद्र जब सल्फ्यूरिक अम्ल डालेंगे और उसके बाद आप देखेंगे कि इसमें धुएं के रास्ते जो है हाइड्रोजन निकलेगा और साथ में इसका जो है ताप बढ़ जाएगा और इसके अंदर बच जाएगी zinc sulphide Z N S O four यानी कि साल्ट। तो यहाँ पे आपको रासायनिक परिवर्तन, सॉरी रासायनिक अभिक्रिया हुई और इस रासायनिक अभिक्रिया में क्या-क्या देखने के लिए मिला। पहला होगा आपका अवस्था परिवर्तन, अवस्था परिवर्तन, ठीक है। दूसरा होगा आपका रंग में परिवर्तन, रंग में परिवर्तन, अवस्था में परिवर्तन, रंग में परिवर्तन, फिर गैस का निकास, गैस का उत्सर्जन मतलब गैस का निकास, फिर ताप में परिवर्तन, ठीक है, यानी कि किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में आपको इतनी चीजें मिलेंगी, अवस्था में परिवर्तन, रंग में परिवर्तन, गैस का निकास, ताप में परिवर्तन। अगर इतने में से कोई भी क्रिया हो रही होगी तो आप कहेंगे कि वो जो है आपकी रासायनिक अभिक्रिया हो रही है। ठीक है ना। तो ये दोनों अभिक्रियाएं जो हैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से। पहली अभिक्रिया आपकी क्या है, जो मैग्नीशियम ऑक्साइड जो होता है, सॉरी मैग्नीशियम का रिबन जो होता है, मैग्नीशियम के रिबन को जब हवाई में हम जलाते हैं तो क्या बन जाता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड बन जाता है। और मैग्नीशियम के रिबन को साफ क्यों किया जाता है, क्यों? क्योंकि वो अगर हम उसको रंगमाल पे से साफ नहीं करेंगे तो वो पहले से ही ऑक्साइड बनाया रहेगा, यानी मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाया रहेगा और ठीक से जलेगा नहीं। दूसरी अभिक्रिया आपकी क्या है, जिंक में, यानी कि जो जस्ता होता है, जस्ते में जब हम सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four डालते हैं तो वहां पे क्या बनता है, जिंक सल्फाइड, यानी कि साल्ट, नमक, साल्ट बनता है और प्लस यहाँ से हाइड्रोजन गैस जो है वो मुक्त होती है और इसका जो जार का ताप होता है वो बदल जाता है। यानी कि इतने परिवर्तन होते हैं, यानी कि रासायनिक अभिक्रिया होगी तो आपको इतने परिवर्तन देखने के लिए मिलेंगे, अवस्था में परिवर्तन, रंग में परिवर्तन, गैस का निकास, ताप में परिवर्तन। ठीक है दोस्तों, तो आज की वीडियो में हम यहीं तक, फिर अगली वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, आगे की वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एवं शेयर कीजिए। साथ ही में अगर आप नए व्यूअर हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए, जिससे हमारी नई वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके।